हलोगा इस वीडियो में आपको तामक इस देखेसा आप MySQL को इंस्टोल करोगे अपने विंडो पर चाहें आपकी विंडो कोई भी हो 7 हो 10 हो या अले भी हो आपको कोई प्रोलम्स नहीं आई तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को तुस्ते पहला आपको अपना ब्राउजर और यहां पर आपको टाइप करना है MySQL अपने टी सर्वर आपको इस तरह का इंटरफेस होगा आपको जिस पर किलिक कर देना और यह लिंक में आपको डिस्क्रिशन में देदूंगा वहांसे भी आप यहां पर आ सकती हो जैसे आप इस पर ओपन करोगे तो आपको इस तरह क MSI installer को डाउनोड कर देना यहां पर किलिक करोगे तो यह आपको नेक्स पेज़ पर ले जाएगा यहां पर login और sign up option आपको कोछ नहीं करना आपको no thanks just start my download पर किलिक कर देना यहां पर download होना start हो जाएगा तो मैंने कर लिया हमा मैं इसे pause कर देता हूँ ठीक है हमारा काफ सेबा टाइम से हो जाएगा और यहां पर देख सकते हो इसका version 8.0.33 तो इसे install करते हैं आपको कौन सा करना इसमे developer default आपको developer default में काफी कुछ फाइल है मिलती है server यह तो मत करना इसमें खाले आपको server मिलेगा इसमें client मिलेगा यह full है यह फोचत आपकी MB लेगा और custom तो आप developer default ही कर दो ठीक है यहां पर आपको देख सकते हो यहां पर यह चीज़ आपको मिलेंग के तो हमें mysqal shell मिल जाएगे मं सर्फर मिल जाएगा और यह मं म maior universe क मिल जाएगे को बाल श्राओं और यहां पर ऑसे आपको connector मिल जाएगे आपको next कर दो ने बाद आपको execute कर देना एक्जिक्यूशन कम्पलिट हो scholar, आपको Next तो क्लिक करना and आपको, Next पर केलिक करना और आपको Just Next पे कलिक करना और आपको Just Next पे क्लिक करना यहाँ पर आपको इस तरह का MySQL root password आ प्र आपको पासबस बना लेंगा यहाँ यहां पर कुछ लोगों को करन रूट पाजबर्ट की पॉब्लम आती है कि यहां पर करन रूट पाजबर्ट तो वह उस पर बना वीडियो गना दिए और कफी अच्छा रिस्पोंस रहा है उस पर तो उसका लिंक में डिस्क्रिप्शन देदूंगा अगर आपको पॉब्लम आ रही है माइस्कुल करन आहन यहां पर Emmr डाल आप धैने अधर फंसका स्ट्रोग पाजबर्ट डाला यहां यहां अच्छ करना और मुझे इसे भी आपको और आपको यहाँ पर next कर देना और आपको यहाँ पर next कर देना और आपको फिनिश पर किलिक करना और इसके बाद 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 आपको फिनिश पर करोगे एक कंडेक्ट कनेक्शन स्थ्स है और आपको नग्स कर देए इसका आपको फिनीस पर क्लिक करना और ने सपर कंड़ी करना और फिनीस पर क्लिक कर देना यह आपका mysql workbench अपन हो जाएगी mysql workbench यह ग्राफिकली होता जैसे यहाँ आप इस पर क्लिक करोगे आपे पासबर्ट डालोगे और connect हो जाओगे आप अपने servers ठीक है और यहाँ पर आप अपना database क्रेट कर सकते हैं यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके database शो जाएंगे इस तरीके से यहाँ पर आपwałरी भी रूघ कर सकते हो और और इस ते यहाँ पर अप graphic nhi northern database क्रेके से पर rehabilitation करोगे यहाँ पर जाओगे इस तीं नाहिके से database मोश क्लिक कर दोगे और यहाँ पर डेस का नाम रख लोगे अपना एसे student और यहाँ पर आपries पर क्लिक करोगो th यहां पर आप देख सकते हो कि students नाम से database create हो चुका है इस पर click कर देंगे और इस पर आप table पर right click करोगे यहां पर आप देख सकते हो table पर right click करोगे create table और यहां से आप एक table create कर सकते हैं तो अब यहां पर questions होता है कि आप graphically guys थोड़ा कमी सीखो लेकिन आप काम करो अपना command के थूरी के थूरी के थूरी क्यूंकि आपको अगर एक डबल अपर काम करना है तो आप query के थूरी काम करते हैं तो आप graphically सीख लो कोई issue नहीं है लेकिन आप इस पर काम करो और आप जाद तो यहां पर आपको मिल जाएगी mysql command line ठीक है सब्सक्राइब करोगे तो आप अपने mysql server से connect हो जाओगे यहां पर टाइप करोगे show data basis तो आप यहां पर query के थूरी काम करोगे यहां पर आप देख सकते हो student नाम का वह database है जो हमने mysql workbench ना बनाया था और यह और बाकिस में database होते है information scheme mysql performance यह इसके by default आपको मिलेंगे यहां पर world ठीक है यह कुछ कम मिल सकते हैं लेकिन आपको by default मिलेंगे इसमें कुछ आएंगे यह student नाम को हमने बनाया था तो इस तहीं के साब इसमें mysql क इसको install कर सकते हो वह भी आपको issue नहीं आएगा तो यहां से आपको exit करना तो कहसे करोगे यहां पर exit पर click करोगे और enter कर दोगे और यहां से आप command line को search कर लेना mysql type करोगे तो आपको सारे option आ जाएंगे mysql workbench यहां पर आ जाएगा mysql command line यहां पर आ जाएगा mysql command line जो है वह आपका shell है यानि जैसे कि आपका terminal होता हूँ आप command के दूर अपनी window पर काम करते हो और workbench एक graphic user interface है जैसे कि यह आप आप दिख रहा है कि मैं फाइल open कर रहा हूं ठीक है तो यह सब ग्राफिकली ह और एक-एक आप terminal पर काम कर रहा हूं ठीक है और एक-एक आप terminal पर काम कर रहा हो तो अब basically यहां पर आप mysql command line पर काम ज्यादा करो क्यूंकि आपको काम करना होता query के साथ आप एक software डवलब बनाते हो तो आपको database डिजाइन करना होता है तो वह आप query के थूरी काम करते हो अपने database में तो आप यहां पर query के थूरी ज्यादा काम करो हाँ mysql workbench को भी सीख लो ठीक सीखने में उसमें कोई issue नहीं है उसे आप जरूर सीख लो और लेकिन आप काम करो mysql command line पर साथ तो guys अगर आपको कोई issue आ रहा है तो आप मुझे comment ना बता सकते हो और मैं उसे fix क अने के try करो और इस वीडियो में इतना ही अगर यह वीडियो आपको पस्सांट आयो तो प्लिज चैनल को subscribe करदू thanks watching guys